नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Education Line में। दोस्तों, कक्षा टेंथ बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए सामाजिक विज्ञान के इंपॉर्टेंट प्रश्नों को इस वीडियो में हम देखने वाले हैं और सभी प्रश्नों को दोस्तों हम आंसर के साथ है वो आपको बताएंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है आप वीडियो को एंड तक देखिए और सभी प्रश्नों का एनालिसिस है वो आप नोट डाउन कर सकते हैं। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आपसे रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बाकी आपका कोई भी कमेंट है और भी पेपर के लिए, अदर सब्जेक्ट के लिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ इसकी पीडीएफ फाइल दोस्तों आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है WhatsApp का, वहाँ से आपको इसको मिल जाएगी। <clears throat> सबसे पहले देखिए यहाँ पे बहुविकल्पी प्रकार के प्रश्न आपको पूछे जाएंगे। महात्मा गांधी की नमक यात्रा कहाँ से शुरू होती है? तो ये सभी जानते हैं कि महात्मा गांधी जी ने जो नमक सत्याग्रह है वो स्टार्ट किया था वो साबरमती आश्रम से किया था। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका, ठीक है, साबरमती आश्रम, ठीक है, वहाँ से इन्होंने शुरू किया था, ठीक है, और दांडी वहाँ पे पहुँचे थे ये। तो नाम तो दिया गया है इसको दांडी यात्रा, ठीक है, लेकिन ये स्टार्ट कहाँ से की थी? साबरमती आश्रम से। वंदे मातरम गीत है वो किसके द्वारा लिखा गया है? तो सेकंड नंबर में आपका ऑप्शन हो जाएगा बी, बंकिम चंद्र चटर्जी, इनके द्वारा लिखा गया है वंदे मातरम गीत। नेक्स्ट देखिए, अठारह सौ पिचासी में यूरोप के ताकतवर देशों ने किस महाद्वीप को नक्शे पर लकीर खींचकर आपस में बांट लिया था? तो अठारह सौ पिचासी की बात है, अठारह सौ पिचासी से आपको याद होना चाहिए कि कांग्रेस की स्थापना भी इसी टाइम हुई थी, जो कि मुंबई में हुई थी। अब थर्ड नंबर का क्वेश्चन होगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अफ्रीका, ठीक है, अफ्रीका को बांट लिया गया था। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से जो उद्योग भारी उद्योग की श्रेणी में आता है वह कौन सा उद्योग है? अब लोहा इस्पात उद्योग होगा, विद्युत उद्योग होगा, पेंट ब्रश के उद्योग हो गए या बुनने की सिलाई उद्योग। तो इनमें से जो भारी उद्योग है वो कौन सा होगा? तो फोर्थ नंबर में आप सभी जानते हैं भारी उद्योग में आपका लोहा इस्पात आता है, तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक छापेखाने का आविष्कार है वो किसने किया था? तो फिफ्थ नंबर में आप नोट करेंगे यहाँ पे आधुनिक छापेखाने का आविष्कार है वो योहान गुटेनबर्ग ने किया था। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। भारत में निम्न में से कौन सा क्षेत्रीय दल नहीं है? तो महाराष्ट्रीय गोमांत पार्टी है, शिवसेना है, भारतीय जनता पार्टी है, शिरोमणि अकाली दल है। तो इनमें से कौन सा दल नहीं है? तो सिक्स नंबर में आपका आंसर हो जाएगा option number C, Bharatiya Janata party, इस प्रकार का कोई दल नहीं है। ये एक राजनीतिक पार्टी हो गई। <clears throat> इस देखिए यहाँ पे अधिकांश स्थापित लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के सामने प्रमुख चुनौती है वो कौन सी होती है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आप फटाफट इनको पढ़े। तो यहाँ पे देखिए सेवन नंबर में आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अपने विस्तार के लिए एक उनके सामने एक प्रमुख चुनौती के रूप में होती है कि अपना विस्तार कैसे करें। भारत में निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय दल नहीं है? ठीक है, एक और पूछ लिया गया राष्ट्रीय दल, वो क्षेत्रीय दल पूछा था, अभी राष्ट्रीय दल की बात की गई यहाँ पे। तो Bhajpa, Indian National Congress, Bahujan Samaj party या द्रविड़ मुनेत्र कड़गम। तो दोस्तों यहाँ पे अगला क्वेश्चन था आपका एट नंबर का। एट नंबर में आपका आंसर जाएगा option number D, Dravid Munnetra ये है, ठीक है। भाजपा है केंद्र लेवल में, इंडियन नेशनल कांग्रेस है ही है, बहुजन समाज पार्टी है ही है। यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन आपका नाइन्थ नंबर का, उपभोक्ता के अधिकारों में सम्मिलित है प्रतिनिधित्व का अधिकार, चुनने का अधिकार, उपयुक्त सभी या फिर क्षतिपूर्ति निवारण का अधिकार। तो इनमें से उपभोक्ताओं को जो अधिकार दिए गए हैं उनमें से कौन सा अधिकार शामिल है? तो यहाँ पे नाइन नंबर में ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सभी इसमें शामिल है। मतलब चुनने का अधिकार है कि वो किसी भी चीज़ को चुन सकते हैं, प्रतिनिधित्व का अधिकार है वो किसी भी चीज़ का प्रतिनिधित्व कर सकते हैं, और क्षतिपूर्ति का हो सकता है। क्षतिपूर्ति का मतलब जो भी उनको हानि होती है, जैसे कि कई बार हानि हो जाती है, ठीक है, <clears throat> या कोई क्षतिपूर्ति या दुर्घटना हो जाती है तो उसकी क्षतिपूर्ति के लिए वो अपील कर सकता है। यहाँ पे देखिए बैंक के कर्जदार लोग वे हैं जो कौन होते हैं, बैंक के कर्जदार लोग हैं कौन होते हैं? ये आप सभी जानते हैं कि बैंक के कर्जदार लोग हैं वो बैंक से ऋण लेते हैं, बिल्कुल लेते हैं, बैंक का ऋण वापस लौटाते हैं, बिल्कुल, बैंक से लिए गए ऋण पर ब्याज भी देते हैं, तो उपयुक्त सभी बातें इसमें शामिल होगी। नेक्स्ट देखिए निम्न में से कौन सा संयुक्त क्षेत्र का उद्योग है? संयुक्त क्षेत्र की बात की गई यहाँ पे, बेल, सेल, टिस्को और ओ I L. तो कौन सा हो जाएगा यहाँ पे? यहाँ पे देखिए <clears throat> इलेवन नंबर में आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ओ I L, ठीक है, ये वाला ओ एल, ठीक है। तत्काल इलेक्ट्रॉनिक डाक ईमेल किसके द्वारा भेजी जा सकती है? दोस्तों अगर हमें तत्काल इलेक्ट्रॉनिक ईमेल हमें भेजना पड़ता है तो हम किससे भेज सकते हैं? तो वो हम इंटरनेट से भेज सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे एक फिल इन द ब्लैंक वाले क्वेश्चन है वो शामिल किए गए हैं यहाँ पे। दोस्तों मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए, बाकी वीडियो को लाइक भी जरूर करिए। और साथ ही साथ दोस्तों पीडीएफ फाइल के लिए मैंने बताया है आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से मिल जाएगी, उनको आप ज्वाइन कीजिए। यहाँ पे ऑलरेडी आप देख सकते हैं कि क्वेश्चनों को मैंने आंसर के साथ लिखा हुआ है। आप यहाँ पे देखेंगे नए युग का पहला प्रतीक है, तो दोस्तों जो आ, कपास है, कपास नए युग का पहला प्रतीक माना गया है। आपने देखा होगा ऋग्वैदिक काल में या फिर आ, जो आपकी सभ्यताएं थी उस समय कपास को आ, हिंडन वगैरह कहा जाता था, तो इम्पोर्टेंट थी, है ना। वर्ष किस वर्ष में विश्वव्यापी महामंदी अपने चरम पर थी? तो 1931 में, ठीक है, कब? 1931 में। नेक्स्ट देखिए व्यक्तियों के बीच धार्मिक आस्था के आधार पर भेदभाव नहीं करने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है वो? धर्मनिरपेक्ष, ठीक है। धर्मनिरपेक्ष मतलब क्या हो गया? वो किसी एक धर्म को बढ़ावा नहीं देता, वो सभी को बराबर मानता है। विकास के लिए लोग मिलजुल के अपने लक्ष्यों को देखते हैं, तो यहाँ पे आप क्या भरेंगे? विकास, ठीक है, विकास यानी कि डेवलपमेंट। नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे बैंक जमाओं पर, बैंक जो हमारी जमा होती है देने वाले ब्याज से ऋण पर अधिक ब्याज लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए अगले लिखा है अधिकांश खरीदारियों के समय में जो रसीद नहीं दी जाती है, ऐसी स्थिति में प्रमाण जुटाना आसान नहीं होता। मतलब कोई चीज़ आप खरीद रहे हैं, अगर आपको रसीद उसकी स्लिप नहीं मिलती है तो फिर आप आ, आगे की जो परिस्थितियाँ होंगी उसमें आप उसके रिगार्डिंग है वो कोई भी इंफॉर्मेशन है वो जुटा नहीं पाते, क्योंकि आपको पता ही नहीं होता क्योंकि हमने उस समय क्या किया था क्या नहीं किया था, तो रसीद हो जाएगा यहाँ पे। इसके बाद देखिए अति लघुत्तम प्रश्न आते हैं, मार्टिन लूथर कौन था? ठीक है, मार्टिन लूथर कौन था साथियों? जर्मनी का एक धर्म सुधारक था। कौन था ये? आप लिख सकते हैं यहाँ पे जर्मनी का एक धर्म सुधारक, ठीक है, धर्म सुधारक था ये। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन, वैश्वीकरण की प्रक्रिया को उत्प्रेरित करने वाला मुख्य कारक है वो कौन सा है? तो दोस्तों वैश्वीकरण की प्रक्रिया को उत्प्रेरित करने वाला मुख्य कारक है वो परिवहन प्रौद्योगिकी की तीव्र उन्नति है। किसकी? परिवहन की, ठीक है। कौन है? परिवहन। परिवहन की जो तीव्र वृद्धि है, ठीक है, वही यहाँ पे डिपेंड करती है। नेक्स्ट देखिए फुल्लर से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों फुल्लर क्या है? जो व्यक्ति चुन्नटों के सहारे कपड़े को समेटता है वह फुल्लर कहलाता है। हम देखेंगे भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में कर्तन दहन कृषि को क्या कहा जाता है? ये इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछा जा रहा है ये। कौन सा वाला? झूम कृषि वाला, ठीक है। ये तो आपका अर्धवार्षिक परीक्षा में पूछा गया था, झूम कृषि। गुजरात में नर्मदा नदी पर कौन सा बांध बना गया है? दोस्तों गुजरात में नर्मदा नदी पर कौन सा बांध है वो आपका है, क्या लिखना है आपको? सरदार सरदार सरोवर बांध, ठीक है, सरदार सरोवर बांध, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अगला है आपका क्वेश्चन है, भारत के परिवहन मानचित्र पर उभरे नवीन परिवहन के साधन का नाम आपको बताना है। तो ये है दोस्तों पाइपलाइन परिवहन, ठीक है। आप इसमें क्या भरेंगे? पाइपलाइन परिवहन, ठीक है, पाइपलाइन परिवहन हो जाएगा आपका। शासन की किस व्यवस्था में गलतियों को सुधारने की गुंजाइश होती है? तो दोस्तों लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में, ठीक है, लोकतांत्रिक अगर शासन व्यवस्था है, ठीक है, लोकतांत्रिक अगर शासक शासन व्यवस्था है तो उसमें हम क्या करते हैं, इनको सुधार सकते हैं। नेक्स्ट देखिए तानाशाही लोकतंत्र से ज़्यादा दोषपूर्ण क्यों है? क्योंकि दोस्तों यह व्यक्ति की गरिमा की अपेक्षा करती है, ठीक है। तानाशाह में क्या होगा, एक व्यक्ति का शासन होगा और वो जो चाहेगा वही होगा। तो व्यक्तियों की जो गरिमाएं हैं, जो अलग व्यक्ति हैं, उनके अधिकार, उनके कर्तव्य हैं, उनको छीना जाता है। इसलिए क्षेत्रवाद की भावना को दूर रखने के कोई दो उपाय आपको बताने हैं। तो क्षेत्र की देखिए देश के सभी क्षेत्र में आर्थिक विकास किया जाए। एक तो आप लिख सकते हैं कि आर्थिक विकास, ठीक है, आर्थिक विकास, एक तो आर्थिक विकास का कदम उठाना जाना चाहिए। दूसरी जो बेरोजगारी है, ठीक है, खुली बेरोजगारी है, बेरोजगारी, ठीक है, उनके अवसरों को समाप्त करके जो रोजगार के अवसर है वो उपलब्ध कराना चाहिए। खुली बेरोजगारी से आप क्या समझते हैं? देखिए यहाँ पे अगला आ गया, खुली बेरोजगारी में लोगों के पास कोई काम नहीं होता, वे बेरोजगार बैठे रहते हैं, ठीक है। निजी क्षेत्र का प्रमुख उद्देश्य क्या है? अधिक लाभ, ठीक है। निजी क्षेत्र का मतलब क्या होता है दोस्तों? अधिक लाभ कमाना। निजी क्षेत्र कोई भी हो गया, मान लीजिए आपकी कंपनी है या आपका कोई इंस्टीट्यूट है, कोई भी मान लीजिए, तो आपका मेन उद्देश्य होता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाएं। धारणीय विकास से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों धारणीय विकास से तात्पर्य है विकास के स्तर को ऊंचा उठाना, ठीक है। जो आपका विकास का स्तर है, ठीक है, विकास का जो स्तर है, ठीक है, उसको आपको क्या करना है? ऊंचा उठाना है, ठीक है, ऊंचा उठाना है और विकास के उस स्तर को भावी पीढ़ी हेतु प्रभावी बनाना है, ठीक है। आने वाली पीढ़ियाँ हैं उनके लिए हमें क्या करना है, उसको तैयार करना है।
तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे हमने बारह परसेंट ये हो गए और बारह वो लगभग चौबीस और चार वो अट्ठाईस प्रश्नों के बारे में बात की है, जो कि छोटे प्रश्न इंपॉर्टेंट है। बड़े प्रश्न आपको थोड़े आपको फटाफट याद हो जाते हैं, छोटे प्रश्नों में डाउटफुल होते हैं। तो ये मैंने आपको बता दी है। तो I hope दोस्तों आपको पूरा वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। ठीक है, मिलेंगे फिर अगले पेपर के साथ जो आप कमेंट करेंगे। धन्यवाद।